हेलो दोस्तों, welcome back to the channel Horizon Classes. So दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम Features of Competition Act 2002 देखेंगे, यानी Competition Act के क्या-क्या Features है आज के इस वीडियो में डिस्कस करेंगे दोस्तों। और एक बात बता दूं, अगर एग्जाम में आपको characteristics of Competition Act 2002 भी पूछा तो आपको ये आंसर अगर आप सेम लिखेंगे तो आपको सारे मार्क्स मिल जाएंगे दोस्तों। सो चलिए हमारे वीडियो की शुरुआत करते हैं। ये आपको 10 मार्क्स में क्वेश्चन पूछा जाता है, सो ये गौर से समझिएगा दोस्तों, 10 मार्क्स का क्वेश्चन है हमारा। सो टोटल 8 Features मैं समझाऊंगा आज के इस वीडियो में। सो चलिए हमारे स्टार्ट करते हैं हमारे फर्स्ट फीचर से। फर्स्ट फीचर है anti competitive agreements. The act prohibits agreements between enterprises that may cause an applicable adverse effect on the competition in the relevant market. So जो भी मार्केट में एंटी कॉम्पिटिटिव एग्रीमेंट्स होते हैं कॉम्पिटिटर्स के बीच में, वो रोकने के लिए ही Competition Act 2002 बनाया गया है। These agreements could include price fixing, bid rigging and other coercive practices. अब ऐसे एंटी कॉम्पिटिटिव प्रैक्टिसेस कौन से कौन से होंगे, एंटी कॉम्पिटिटिव एग्रीमेंट्स कौन से होंगे? अब जैसे एग्जांपल के तौर पर प्राइस फिक्सिंग। अब एग्जांपल के तौर पर ले लीजिए, एक मार्केट में 5-6 कॉम्पिटिटर्स एक तरह का प्रोडक्ट बेच रहे हैं। सो सबने एक यूनियन बना लिया, यूनियन बना के सबने डिसाइड किया कि प्रोडक्ट का प्राइस सिर्फ एक ही रहेगा, ना तू कम करेगा ना मैं कम करूंगा। सो ये इलीगल होता है, इसे रोकने के लिए ही Competition Act 2002 बनाया गया है। और सेकंड एग्जांपल है बिड रिगिंग। अब जैसे एक प्रोडक्ट की बिडिंग होती है, कोई एक, एक जना 1 लाख रुपए लगाता है, कोई 10 लाख रुपए लगाता है, कोई 20 लाख रुपए लगाता है। सो ये बिडिंग को भी रोकने के लिए Competition Act बनाया गया है। सो फर्स्ट फीचर है एंटी कॉम्पिटिटिव एग्रीमेंट्स। बढ़ते हैं हमारे सेकंड फीचर की तरफ। सेकंड फीचर है abuse of dominant position. The act prohibits dominant companies from abusing their position to prevent or restrict competition or to exploit consumers. अब जैसे एक मार्केट होती है, एक मार्केट में एक प्रोडक्ट बेचने वाला किंग होता है। सो किंग क्या है, किंग को हम डोमिनेंट पोजीशन कहते हैं। सो अपना, अपने पोजीशन का गलत इस्तेमाल नहीं उठाने के लिए Competition Act बनाया गया है। अब जैसे वो अपने पोजीशन का इस्तेमाल करता है, जैसे यहाँ पर दिया गया है, some abuses could include predatory pricing, denial of market access and unfair trading conditions. अब जैसे एग्जांपल के तौर पर अब एक किंग है, किंग बहुत ही दिनों से उस मार्केट में अपना राज बनाया हुआ है। वो क्या कर रहा है, जैसे ही नया कॉम्पिटिटर मार्केट में आ रहा है अपने प्रोडक्ट की प्राइसिंग गिरा दे रहा है, अपने प्रोडक्ट की प्राइस कम कर दे रहा है, और जो नया कॉम्पिटिटर आ रहा है उसे बेचना मुश्किल हो रहा है अपने प्रोडक्ट्स, सो बाहर चले जा रहा है। उसके बाद सेकंड एग्जांपल दिया गया है कि कोसा भी नया प्रोडक्ट जैसे ही नया कॉम्पिटिटर मार्केट में आ रहा है उसको आने नहीं दे रहा है। सो ऐसे पोजीशन का गलत इस्तेमाल कर रहा है वो, ऐसे पोजीशन को रोकने के लिए ही Competition Act 2002 बनाया गया है। सो हमारा थर्ड फीचर है combination regulations. The act regulates mergers and acquisition and amalgamation that could lead to an adverse Impact on competition. अब जैसे मार्केट में मर्जर्स होता है, एक्विजिशन होता है, इसे ये मर्जर्स एंड एक्विजिशन क्या है? अब जैसे एक एग्जिस्टिंग में मार्केट है, एग्जिस्टिंग मार्केट में उसमें एक नया कॉम्पिटिटर, नया जना आना चाहता है, लेकिन वो क्या कर रहा है, अपनी नई कंपनी लेके नहीं आ रहा है, जो एग्जिस्टिंग कंपनी है उसके साथ मिलकर बिजनेस करना चाहता है, उसे मर्जर कहेंगे। या तो फिर जो एग्जिस्टिंग कंपनी है मार्केट में उसको खरीद रहा है तो उसके आप एक्विजिशन कहेंगे। अगर ऐसा मर्जर्स एंड एक्विजिशन हो गया मार्केट में तो इससे मार्केट को और कॉम्पिटिशन को दोनों को भी इफेक्ट होता है। Parties to such combination are required to, required to seek approval from the Competition Commission of India if they meet certain thresholds. So ऐसा कुछ भी mergers and acquisition होता है मार्केट में तो उन्हें CCI से परमिशन लेना होता है। CCI क्या है? एक कमीशन है, कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया, इनसे आपको कमीशन लेना होता है। अब CCI क्या होता है हम फोर्थ पॉइंट में पढ़ेंगे दोस्तों। सो चलिए हमारा फोर्थ पॉइंट है कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया यानी CCI। The CCI is the primary authority responsible for ensuring, enforcing the Competitive Act. So कुछ भी एक्ट आते हैं, कुछ भी रेगुलेशंस आते हैं, कुछ भी नए नए रूल्स आते हैं Competition Act 2002 में, सो वो सब बनाता है कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया यानी CCI। It has the power to investigate and take action against anti competitive practices. अब जैसे मार्केट में एंटी कॉम्पिटिटिव एग्रीमेंट्स होते हैं, एंटी कॉम्पिटिटिव प्रैक्टिसेस होते हैं, उनके खिलाफ इन्वेस्टिगेट करना और उनके खिलाफ एक्शन लेना, उनके खिलाफ सजा देना, ये सब का काम करता है CCI यानी कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया। ये आपका फोर्थ फीचर हो गया दोस्तों। अब बढ़ते हैं हमारे फिफ्थ फीचर की तरफ। फिफ्थ फीचर है कंपटीशन अपीलेट ट्रिब्यूनल यानी compact. That provides for the establishment of a competition appellate tribunal to hear appeals against CCI's decisions. अब फॉर एग्जांपल के तौर पर CCI के डिसीजन जो commission, competition commission of India है, उसने गलत डिसीजन ले लिया तो उसके खिलाफ कौन कार्रवाई करेगा? उसके खिलाफ कार्रवाई करेगा कॉम्पैक्ट यानी कंपटीशन अपीलेट ट्रिब्यूनल। अब जैसे हमारे इंडिया में हाई कोर्ट होता है, अगर हाई कोर्ट ने गलत डिसीजन लेगा तो हाई कोर्ट का केस सुप्रीम कोर्ट में जाएगा, सुप्रीम कोर्ट कार्रवाई करेगी। वैसे ही अगर CCI ने गलत ला या गलत रूल्स निकाल लिया, गलत एक्शन ले लिया तो आप कंपटीशन अपीलेट ट्रिब्यूनल यानी कॉम्पैक्ट के खिलाफ जा सकते हैं, कॉम्पैक्ट का जा सकते हैं उसका केस लेके। फीचर है दोस्तों competition advocacy.
सिक्स्थ दोस्तों।
The Act emphasizes the role of the CCI in promoting competition through advocacy, awareness and advisory functions. So इस ये एक्ट है कंपटीशन एडवोकेसी बोल के एक एक्ट है कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया में। ये बताता है कि CCI का रोल इसमें है कि कुछ भी कंपटीशन है, कुछ भी कंपटीशन को प्रमोट करना, उसका अवेयरनेस बताना अपने कस्टमर्स तक या अपने मार्केट तक। It aim to create a competitive culture and ensure the adoption of pro competitive policies by government bodies. So इसका मेन काम होता है कि कंपटीशन को प्रमोट करना, कॉम्पिटिटिव कल्चर को प्रमोट करना मार्केट में, और कुछ भी एक पॉलिसीज आती है गवर्नमेंट बॉडीज की तरफ से वो अवेयर कराना अपने कस्टमर्स को या तो फिर मार्केट को अवेयर कराने का काम है यहाँ पर कंपटीशन एडवोकेसी में CCI का काम है। उसके बाद सेवेंथ फीचर है दोस्तों लाइनेंसी प्रोविजंस।
Act offers leniency provisions to encourage companies involved in anti-competitive practices to come forward and cooperate with the CCI by providing information about such practices. अब फॉर एग्जांपल कोई कंपनी ने क्या किया, एंटी कॉम्पिटिटिव एग्रीमेंट्स बनाए या एंटी कॉम्पिटिटिव प्रैक्टिसेस किया, सो उसको क्या करता है कंपनी, क्या करती है इसमें प्रमोट करती है या तो फिर इनकरेज करती है, जो भी तूने गलती की है, जो भी तूने एंटी कॉम्पिटिटिव प्रैक्टिसेस किए हैं वो मेरे सामने तू खुल के बता, तू कॉपरेट कर, मैं सुनूंगा, और जो जैसे भी तूने किया है उसका इन्फॉर्मेशन दे बोल के यहाँ पर लाइसेंसी प्रोविजंस में एक्ट में लिखा गया है। उसके बाद, अ, एट्थ एंड लास्ट है penalties and remedies. This act prescribes penalty for violation of its provisions, which can include fines and seize and desist orders. So दोस्तों, अ, इस एक्ट में क्या होता है, अगर कोई कंपनी गलती की है सो उसको पेनल्टीज देना, फाइन लगाना या कंपनी को सीज करना या तो कंपनी को कुछ काम करने के लिए बंद करना, ये सब इसमें पेनल्टीज में और रेमेडीज में किया जाता है। The CCI can also order corrective measures to restore competition in the market. So उसने कुछ भी गलती की है तो उसको करेक्ट करने के लिए भी उनको मोटिवेट करेगा या तो फिर ऑर्डर देगा सीसीआई कॉम्पिटिटर्स को दोस्तों। सो दोस्तों ये थे हमारे आठ फीचर जो हमने वन बाय वन डिस्कस किए। ये अगर आप पूरे लिखेंगे विद द नोट जो मैंने दिए हैं तो आपको सारे मार्क्स मिल जाएंगे दोस्तों आपके एग्जाम में। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए दोस्तों। और मैं आपको बता दूं, मैं business regulatory framework syllabus start किया था B.Com 4th Sem के लिए, जिसके प्लेलिस्ट का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, जहां पर आपको सारी क्लासेस मिल जाएंगी मेरे इस चैप्टर के। सो दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा दोस्तों। Thank you so much.